Good morning everyone. So friends, देख लेते हैं आज की वीडियो है क्या गर्मी से बचने के उपाय। वीडियो को पूरा ही सुनिएगा। नंबर वन, हाइड्रेट रहें। खूब पानी और फ्लूइड्स पीना गर्मी के मौसम में आपको ठंडा रखने का काम करेगा। जब शरीर में पानी की कमी हो जाती है तो उसके लिए तापमान को कंट्रोल कर पाना मुश्किल हो जाता है, जिससे हीट एक्सॉशन का जोखिम बढ़ता है। इसलिए दिन में दो से तीन लीटर पानी पिएं और साथ ही नारियल पानी, नींबू पानी आदि का सेवन भी करें। नंबर टू, हल्के कपड़े पहने। आप गर्मी में कैसा महसूस करते हैं यह काफ़ी कुछ उस पर ही आ, उस पर भी निर्भर करता है कि आपने क्या पहनना है। ऐसे कपड़े पहने जिससे जिसमें शरीर सांस ले सके, जैसे कॉटन, मलमल, लिनन आदि। गहरे रंग के कपड़े न पहने क्योंकि ये गर्मी को सोख लेते हैं। साथ ही ढीले कपड़े पहनने से हवा का फ्लो भी बना रहता है। नंबर थ्री, छाँव में रहें। सीधे तेज़ धूप में रहेंगे तो गर्मी ज़्यादा लगेगी, इसलिए हमेशा छाँव ढूंढ ढूंढ कर वहाँ खड़े हों। हमेशा एक छाता और सन ग्लासेस साथ रखें। नंबर फोर नंबर फोर, ठंडे प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करें। ऐसी कई चीज़ें हैं जो गर्मी के मौसम में आपको ठंडा रखने का काम कर सकती हैं। आप तौलिए को गीला कर गर्दन पर लपेट सकते हैं, इससे आपको कई घंटे ठंडक मिलेगी। आप हैंड फैन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर फाइव, ठंडे पानी से नहाएं। नल में आ रहे सामान्य तापमान के पानी से नहाएं, इससे आपके शरीर का तापमान कम होगा और आप तरोताज़ा महसूस करेंगे। आप सुबह शाम नहा सकते हैं। नंबर सिक्स, सनस्क्रीन का ज़रूर करें इस्तेमाल। गर्मियों के इस मौसम में भले ही आप घर से बाहर निकले या ना निकले आ, निकले पर सनस्क्रीन का इस्तेमाल ज़रूर करें। यह आपको सूरज की तेज़ यूवी किरणों से बचाएगी। घर पर तो आप एस पी एफ तीस की तीस की सनस्क्रीन इस्तेमाल में ला सकते हैं, पर अगर आप बाहर जा रहे हैं तो एस पी एफ पचास वाली सनस्क्रीन का ही इस्तेमाल करें। नंबर सेवन, नमी बनाए रखना ज़रूरी। अत्यधिक पसीने के कारण शरीर में पानी और अन्य पोषण की कमी होने लगती है। ऐसे में शरीर में नमी बनाए रखने की ज़रूरत होती है। ज़्यादा पानी पीने के साथ साथ बाहरी सुरक्षा भी ज़रूरी है। चेहरे की नमी सुरक्षित रखने के लिए हाई एल्यूरोनिक एसिड युक्त डे क्रीम का इस्तेमाल करना चाहिए। नंबर एट, चेहरे को ठंडे पानी से धोएं। गर्मियों में कहीं बाहर से घर आने के बाद या जब भी आपको ज़रूरत महसूस हो, चेहरे को ठंडे पानी से ज़रूर धोएं। साथ ही हफ्ते में कम से कम दो बार चेहरे को स्क्रब ज़रूर करें। इससे चेहरे में जमा धूल, पसीना, प्रदूषण धूल जाते हैं और चेहरे की चमक बनी रहती है। नंबर नाइन, हरी सब्जियों का सेवन करें। गर्मियों गर्मियों में हरी पत्तेदार सब्जियों को खाना चाहिए, इससे शरीर में पानी की कमी नहीं होती, साथ ही शरीर को ज़रूरी सभी पोषक तत्व मिलते हैं, जिसके कारण स्किन चमकदार बनी रहती है। नंबर टेन, फलों का करें सेवन। शरीर को डिहाइड्रेशन से बचाने के लिए आप मौसमी फलों जैसे तर, अंगूर, तरबूज, आम, संतरा का सेवन कर सकते हैं। इन मौसमी फलों में भरपूर मात्रा में पानी मौजूद होता है, जिससे त्वचा की चमक बनी रहती है। नंबर इलेवन, किसी भी स्थिति में बगैर कुछ खाए घर से न निकलें। नंबर ट्वेल्व, खुले शरीर बाहर न निकालें, टोपी पहने, कानों को ढककर रखें और आंखों पर धूप का चश्मा ज़रूर लगाएं। नंबर थर्टीन, एसी से निकलते ही एकदम धूप या गर्मी में न जाएं। नंबर फोर्टीन, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं, जिससे पसीना आकर शरीर का तापमान नियमित निर्धारित हो सके तथा शरीर में जल की कमी न हो। नंबर फिफ्टीन, प्रतिदिन प्याज खाएं और साथ में भी रखें। नंबर सिक्सटीन, अधिक गर्मी में मौसमी फल फलों का रस, दही, मट्ठा, जीरा छाछ, जलजीरा, लस्सी, आम का आम का पन्ना पिएं या आम की चटनी खाएं। फ्रेंड्स, यह सभी चीज़ें आपको गर्मी से बचाती हैं। नंबर सेवनटीन, हल्का व शीघ्र पचने वाला भोजन करें। नंबर एटीन, नरम मुलायम सूती कपड़े पहने, जिससे हवा और कपड़े शरीर के पसीने को सोखते रहें। नंबर नाइनटीन, तली हुई या मसालेदार चीज़ों से दूर रहें, ये आपका पेट खराब कर सकती हैं। नंबर ट्वेंटी, इन सब के अलावा समय समय पर आवश्यकता आवश्यकता के अनुसार ग्लूकोज का सेवन करते रहें और अपनी ऊर्जा का इस्तेमाल अना अनावश्यक न करें। नंबर ट्वेंटी वन, हल्की फुल्की एक्सरसाइज करें। गर्मियों में माई मॉडरेट से हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइज करने की सलाह दी जाती है। हालांकि एक्सरसाइज करने से पहले कम से कम दो से तीन गिलास पानी पिएं, जबकि वर्कआउट शुरू करने से पहले एक गिलास पानी या कोई स्पोर्ट्स ड्रिंक पिएं। इसके अलावा वर्कआउट के दौरान भी थोड़ी थोड़ी देर बाद पानी पीते रहें। वहीं जिम के बाहर या या घर के बाहर एक्सरसाइज करते समय खास सावधानी बरतें। नंबर ट्वेंटी टू, कैफीन ना लें। अल्कोहल और कैफीन वाले ड्रिंक्स जैसे चाय और कॉफ़ी का सेवन करने से डिहाइड्रेशन की समस्या बढ़ सकती है। इससे हार्ट, किडनी और लीवर से जुड़ी समस्याएँ बढ़ जाती हैं। इसलिए गर्मियों में इन चीज़ों के सेवन से बचना चाहिए। सो फ्रेंड्स, आज की वीडियो मेरी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक वीडियो को ज़रूर कर दीजिएगा और फ्रेंड्स, चैनल पर न्यू जो आते हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। साथ में बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर लीजिएगा ताकि जब भी मेरी newvideo आएगी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा। आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक की थी। Thanks for.